नश्कार मैं हूँ जनलिस्ट राजन और आज मैं आपको बताऊंगा जौनपूर जिले के जो दस बड़े बकायदार हैं जी हाँ जौनपूर जिले के जो दस बड़े बकायदार हैं जिन्होंने रिड लिया लेकिन जमा नहीं किया उनके बारे मैं आपको बताऊँगा एक दसक से इन लोगों का नाम जो है चला रहा है मैं कलेक्टेट का शहरी में हूँ और ये देखिए नाम की जो लिष्ट है वो लगी हुई है कि जौनपूर के जो दस बड़े बकायदार है उनकी सूची लगी हुई है सबसे पहले नमबर पे गर हम बात करें तो रडजीत सिंग, पुत्र स्रीमाती वीर सिंग, ग्राम नदिया पार, तहसील सदर ये खाद यों रशत का इनका बकाया है दूसरे नमबर पे बात करें तिक महिला है स्रीमती गीता देवी, पत्नी लालता प्रसाद, ग्राम सिद्धीकपूर, तहसील सदर, खाद यों रशत का इनका बिबकाया है, चौनगल लाख, पच्छत्तर हजार, चार सो उन्चाज रुपए तिसरे नमबर पे हैं तुशार राइस मील प्रोप्राइटर स्रीमती नीतु शिंग, पत्नी श्री राजेश शिंग, ग्राम बोड़सर खुर्द तहसील किराकत, खाद्यो रशत का इनका भी बकाया है, 48,45,198 चौथे नमबर गर बात करें तो विरेंद कुमार, पुत्र न पन हजार, चठे नमबर पे राजेश कुमार सिंग, पुत्र स्री चंद्रभान सिंग, ग्राम खुनसापूर, तहसील सदर्वाडी जोरकर का बकाया है, 8,72,073 रुपए, और सात्वे नमबर पे स्रीमती अमरावती देवी, पत्नी लाल जी, ग्राम मलुपूर, तहसील बद 36 रुपए, नवे नमबर पे महेंद प्रताप, राजेंद प्रताप हैं, पुत्रगर सुबेदार शिंग, ग्राम अकबरपूर, तहसील सागन, इनका बेंग का दे का बकाया है, 7,27,344 और स्रीमती राधा देवी, पत्नी कडेदीन, ग्राम बश्रमा, तहसील मचली शहर, इ जोनपूर के 10 बड़े बकादारों की सूची है, जो कि एक दसक से आहां पे लगी हुई है, इस मेंसे पता नहीं कितने लोगों ने जमा किये नहीं किये, अगर जमा नहीं किये, तो इनके उपर कारवाई क्या किया, यभी तो कुछ भी पता नहीं आँई, आगर इन लोगों कर दिया हा गया है तो इन लोग का नाम यहां से क्यों नहीं हटाया गया क्यों इस लिस्ट को जो संसोधित नहीं किया गया यह भी बड़ा सवाल है अब देखते हैं इस खबर के चलने के बाद जिला प्रशाशन क्या संग्यान लेता है क्या इनमेश अगर किनी ने जमा किया है टून का नाम हटाया जाता है या फिर यह लोग जो नहीं जमा कर रहे हैं तो क्यों नहीं जमा कर रहे हैं इनके उपर क्या कारवाई की जाती है यह देखने वाला विशह है